नमस्कार दोस्तों, कई सारे लोग motor, generator और alternator इन तीनों के बीच में कंफ्यूज हो रहे होते हैं और अगर उनसे कभी इनके बारे में interview में पूछ लिया जाता है तो वो उस समय जवाब नहीं दे पाते कि आखिर इन तीनों में क्या अंतर है। कई सारे लोग अगर motor के बारे में बता भी देते तो वो generator और alternator में डिफरेंस नहीं बता पाते, लेकिन अगर आप इलेक्ट्रिकल से हैं तो आपको इन तीनों के बारे में पता होना चाहिए। और इसलिए इस video के अंदर मैं आपके इन तीनों से जुड़े हुए सारे डाउट क्लियर करने वाला हूँ, जैसे कि इन तीनों में क्या अंतर है, साथ ही साथ इनका उपयोग क्या होता है। अगर आपसे interview पूछ लिया जाए कि किस प्रिंसिपल पे काम करे तो आप सिंपल से उसका जवाब कैसे दोगे, और इसी तरह की कुछ बेसिक अंडरस्टैंडिंग इस video में आपकी क्लियर होने वाली है। तो बिना ज्यादा देर वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों video की स्टार्टिंग में मैं आपको सबसे पहले अगर motor के बारे में बताऊं कि आखिरकार motor क्या होती है, तो दोस्तों देखिए motor काफी सिंपल सी चीज है। Motor एक ऐसी चीज है कि अगर हम इसको इलेक्ट्रिकल की सप्लाई देते हैं तो हमको ये आउटपुट में मैकेनिकल power देती है। मतलब कि आपने सप्लाई तो दी इसको तार से, यानी आपने इसको करंट दिया, इसको वोल्टेज दिया, electricity दी, लेकिन आउटपुट में आपको क्या मिला, आपको एक रोटर से power मिल गई। हमारा रोटर घूम रहा है। अब ये जो घूम रहा है रोटर, ये एक मैकेनिकल power है। अब इस रोटर से हम बहुत सारी चीजें करा सकते हैं। हम हमारी चक्की को चला सकते हैं, हम हमारी किसी कार को चला सकते हैं, क्योंकि आपने देखा है आजकल इलेक्ट्रिक कार भी आ रही है, उसके अंदर motor लगी रहती है, तो हम इस motor से कार को भी चला सकते हैं। तो अगर हमें किसी भी प्रकार की मैकेनिकल मूवमेंट की जरूरत है तो वो हम इस motor से करा सकते हैं। Motor का काम क्या है? Motor का काम सिंपल सा आप ऐसे याद रखिए कि motor का काम है, हम देते हैं इसको इलेक्ट्रिकल power, इलेक्ट्रिकल की सप्लाई देते हैं और आउटपुट में हमको मिल जाती है मैकेनिकल power, जो कि हम इससे ले लेते हैं। तो दोस्तों यह तो हो गया हमारे motor के बारे में कि motor क्या होती है। अगर हम इसके टाइप्स की बात करें तो motor को जनरली दो भागों में बांटा जाता है। अगर आपसे interview पूछा जाए तो आप सिंपल सा बोल सकते हो motor हमारी दो टाइप की होती है, एक होती है हमारी AC motor और एक होती है हमारी DC motor. AC motor क्या होती है? AC motor वो होगी जो हमारी अल्टरनेटिंग करंट से चलेगी, एसी करंट से चलेगी, जो हमारे घर में सप्लाई आ रही है उस करंट से चलेगी। जबकि DC motor क्या होती है? DC motor वो motor होती है जो हमारी डायरेक्ट करंट से चलती है, जो हमारी बैटरी के अंदर power स्टोर है उस तरीके की जो भी power से motor चल रही है वो हमारी DC motor कहलाती है। इसके अलावा दोस्तों एक और motor आती है यूनिवर्सल motor. इसका नाम ही यूनिवर्सल motor इसलिए रखा गया है क्योंकि ये एसी सप्लाई और डीसी सप्लाई दोनों से चल जाती है। वैसे दोस्तों अगर आपको motor के टाइप्स के बारे में डिटेल में जानना है तो इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक डिटेल वीडियो बना रखा है, आप वह वीडियो एंड स्क्रीन देख लीजिए। Motor कितने टाइप की होती है उससे जुड़े आपके सारे कंफ्यूजन क्लियर हो जाएंगे। अभी के तौर पे हमने motor को क्लियर कर लिया, अब हम नेक्स्ट जान लेते हैं कि आखिरकार generator क्या होता है। तो दोस्तों देखिए generator के नाम से ही हमको पता चला, generator का मतलब होता है कुछ जनरेट करना, मतलब कि मैं किसी चीज को पैदा कर रहा हूँ, किसी चीज को उत्पन्न कर रहा हूँ, वो हो गया हमारा generator. लेकिन अगर हम कभी इलेक्ट्रिकल generator के बारे में बात कर रहे हैं तो इसका मतलब क्या हुआ? तो इलेक्ट्रिकल generator का मतलब हुआ हमारा यह generator इलेक्ट्रिकल की सप्लाई हमारी जनरेट करके हमको देता है और अब उस इलेक्ट्रिकल की सप्लाई से हम कुछ भी करा सकते हैं। लेकिन अगर हम इसके बेसिक वर्किंग को समझे कि ये कैसे काम करता है तो इसका काम सिंपल सा होता है। हमारा जो motor होती है इस motor से जस्ट अपोजिट होता है। generator के केस में हम हमारे इनपुट में मैकेनिकल power दे रहे होते हैं, यानी कि हम generator को हमारे किसी भी तरीके से घुमा रहे होते हैं। हम चाहे तो हमारे हाथ से घुमा सकते हैं, हम चाहे तो दूसरे सोर्स से भी घुमा सकते हैं, लेकिन generator को हम क्या दे रहे होते हैं, हमारी मैकेनिकल power दे रहे होते हैं। और आउटपुट में generator हमें क्या देता है, वो देता है हमें इलेक्ट्रिकल की सप्लाई।
अब वो जो इलेक्ट्रिकल की सप्लाई है उसको हम कहीं पे भी यूज कर सकते हैं। हम हमारे घर की ट्यूबलाइट चला सकते हैं, हम चाहे तो हमारी मोटर चला सकते हैं, हमारे फैन चला सकते हैं, वो हमारी रिक्वायरमेंट के अनुसार हमको इलेक्ट्रिकल की सप्लाई देता है। तो दोस्तों जैसा कि अभी मैंने आपको बताया कि जनरेटर के केस में हम क्या करते हैं, इसको मैकेनिकल power देते हैं। तो अब ये मैकेनिकल power हम किस किस तरीके से दे सकते हैं ये भी आपको थोड़ा पता होना चाहिए। तो दोस्तों देखिए, जैसे कि आप कभी किसी मैरिज में गए हो तो आपने देखा होगा कि पहले हैंड ऑपरेटेड जनरेटर आते थे, मतलब कि हम उसको पहले हाथ से घुमाते थे और उसके बाद में हमको इलेक्ट्रिकल सप्लाई मिल जाती थी। इसके अलावा दोस्तों जो हमारे power प्लांट होते हैं उस power प्लांट में भी हमारे जनरेटर लगे होते हैं, लेकिन अब power प्लांट के अंदर कोई आदमी हाथ से घुमा के जनरेशन थोड़ी करेगा। उस समय हम क्या करते हैं, हमारे पास में अलग अलग टाइप के power प्लांट होते हैं। जैसे हमारे हाइड्रो power प्लांट हो जाता है, आपने कभी सुना होगा hydro power plant, thermal power plant, nuclear power plant. तो इस तरीके के अलग अलग टाइप के power प्लांट होते हैं। इन सभी power प्लांट के अंदर अंदर जनरेटर तो सेम लग रहा है, जनरेटर तो एक ही टाइप का लग रहा है, लेकिन इनके जो नाम बदल गए वो नाम बदल गए कि हम इस जनरेटर को घुमा कैसे रहे हैं, किस power को देकर हम जनरेटर घुमा रहे हैं। अगर हम हाइड्रो power प्लांट की बात करेंगे तो हाइड्रो power प्लांट के अंदर हम वाटर का उपयोग करते हैं, हम हमारे पानी का उपयोग करते हैं और उस पानी को बहुत तेज प्रेशर की मदद से इस जनरेटर को घुमाया जाता है। दूसरे केस में अगर थर्मल की बात करोगे तो थर्मल के अंदर हमारे कोयले को जलाया जाता है, कोल के थ्रू हमारे हीट जनरेट की जाती है, स्टीम जो भाप होती है उस भाप को जनरेट किया जाता है और उस भाप से हमारे जनरेटर को घुमाया जाता है। जबकि अगर न्यूक्लियर की बात करोगे तो न्यूक्लियर power प्लांट के अंदर हमारा कुछ केमिकल रिएक्शन कराया जाता है, उस केमिकल रिएक्शन से हमारे जनरेटर को घुमाया जाता है। अब आखिरी में हमने जनरेटर को जब घुमाया तो जनरेटर घुमाने के बाद में सिंपल सी चीज सभी के अंदर सेम ही होगी, हमें आउटपुट में मिलेगी इलेक्ट्रिकल की सप्लाई और इस इलेक्ट्रिकल की सप्लाई को हम हमारी रिक्वायरमेंट के अनुसार ट्रांसफर कर देते हैं ट्रांसमिशन लाइन से और इसको उपयोग कर लेते हैं। तो दोस्तों जनरेटर का मतलब सिंपल सा ही है, अगर मैं वापस आपको बताऊं, जनरेटर का मतलब है जनरेट करना और अभी हम इलेक्ट्रिकल में जनरेटर की बात कर रहे हैं तो इसका मतलब हुआ electricity को जनरेट करना, मतलब कि हम देंगे इसके अंदर मैकेनिकल power और आउटपुट में मिल जाएगी हमको इलेक्ट्रिकल की सप्लाई। अब दोस्तों आखिरी के अंदर बचता है हमारा अल्टरनेटर। कई सारे लोग जनरेटर और अल्टरनेटर में कंफ्यूज होते हैं, लेकिन दोस्तों ये कंफ्यूज होने वाली कोई भी चीज ही नहीं है। जनरेटर और अल्टरनेटर बिल्कुल सेम ही चीज है। क्या होता है दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको ऑलरेडी बताया, हमारी जो मोटर हो गई या हमारे जो भी इक्विपमेंट होते हैं सभी हमारे electricity से चल रहे होते हैं, इलेक्ट्रिकल की सप्लाई से चल रहे होते हैं। अब यह जो इलेक्ट्रिकल की सप्लाई होती है ये हमारी दो टाइप की होती है, जैसे कि आपको पता है एसी करंट होता है और एक डीसी करंट होता है। तो अब जो एसी करंट है डीसी करंट है, ये दोनों अलग अलग जनरेटर से बन रहे होते हैं। तो इसी वजह से जो जनरेटर होते हैं ना, ये जनरेटर के अगर आप टाइप्स की बात करोगे तो जनरेटर हमारे दो टाइप के हो जाते हैं, एक एसी जनरेटर हो जाता है और एक हो जाता है हमारा डीसी जनरेटर। अब इसके नाम से ही हमें क्लियर हो रहा है, एसी जनरेटर का मतलब हुआ ये हमें एसी सप्लाई जनरेट करके देगा, हम इसके अंदर मैकेनिकल power देंगे और ये हमें एसी सप्लाई जनरेट करके देगा, जिसकी मदद से हम हमारे एसी से चलने वाले उपकरण को चला लेंगे। लेकिन अगर हम डीसी जनरेटर की बात करेंगे तो डीसी जनरेटर इसके नाम से ही क्लियर हो रहा है, हमें डीसी सप्लाई जनरेट करके देगा। लेकिन दोस्तों फिर सभी लोगों के मन में आ रहा होगा कि अभी तो हम अल्टरनेटर के ऊपर बात कर रहे थे, अल्टरनेटर कहाँ गया? तो दोस्तों जो एसी जनरेटर होता है ना, इस एसी जनरेटर को ही हम अल्टरनेटर बोलते हैं। अगर आप चाहें तो कभी अल्टरनेटर कोई बोला जा रहा है तो उस समय आप अल्टरनेटर की जगह एसी जनरेटर भी बोल सकते हो, कुछ भी गलत नहीं है। आप चाहो तो एसी जनरेटर की जगह अल्टरनेटर भी बोल सकते हो, ये भी सही है, क्योंकि एसी generator का ही दूसरा नाम alternator है। Alternator इसे इसलिए बोला जाता है क्योंकि एसी generator क्या कर रहा है, एसी generator कर रहा है हमारी एसी सप्लाई को जनरेट, एसी सप्लाई हमें उत्पन्न करके दे रहा है। अब एसी सप्लाई की अगर आप फुल फॉर्म देखोगे तो एसी का फुल फॉर्म होता है अल्टरनेटिंग करंट, तो इसीलिए यहां से थोड़ा सा नाम उठाया अल्टरनेटिंग से, अल्टर और जो नेटर होता है generator का उसको नेटर को जोड़ के इन दोनों को मिक्स करके बनाया alternator. तो आप चाहे एसी generator बोलो चाहे आप alternator बोलो, ये दोनों ही सेम चीज है। तो दोस्तों अभी हमने इन तीनों के डिफरेंस के ऊपर बात कर ली, आखिर तीनों में क्या अंतर होता है। अब हम इनसे जुड़े कुछ और बेसिक क्वेश्चन के ऊपर बात करते हैं। सबसे पहली चीज, एक क्वेश्चन काफी ज्यादा interview में पूछा जाता है कि आखिरकार मोटर किस प्रिंसिपल पे काम करती है। कभी आपसे बोल लेंगे generator किस प्रिंसिपल पे काम करता है, कभी बोल लेंगे alternator किस प्रिंसिपल पे काम करता है। तो दोस्तों आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है, सभी के अंदर आप सिंपल सा एक लाइन में आंसर दे सकते हो कि हमारी जो मोटर होती है वो मोटर फैराडे के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के प्रिंसिपल पे काम करती है। अगर आपसे generator के बारे में पूछा जाए तो भी आप बोल सकते हो कि ये हमारे फैराडे के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पे काम करता है। Alternator के बारे में पूछा जाए तो भी आप बोलोगे फैराडे के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पे काम करते हैं। इसके अलावा अगर आपसे ट्रांसफार्मर के बारे में भी पूछा जाए तो भी आप बोल सकते हो फैराडे के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक। अगर आपसे DC motor के बारे में पूछा जाए, AC motor, आप सभी के अंदर फैराडे के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के बारे में बोल सकते हो कि ये सभी चीजें हमारे फैराडे के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पे काम करती है। तो दोस्तों प्रिंसिपल के केस में कभी भी कंफ्यूज नहीं होना है। हमारी motor, generator, alternator, transformer सभी चीजों के अंदर आप बोल सकते हैं कि ये फैराडे के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पे काम करती है। तो दोस्तों एक सिंपल सा वीडियो मैंने बनाने की सोची। कई सारे लोग इन तीनों के बीच में काफी ज्यादा कंफ्यूज होते हैं, इनके प्रिंसिपल के बारे में काफी ज्यादा कंफ्यूज होते हैं। उम्मीद करता हूं कि आपके motor, generator, alternator से जुड़े बेसिक जो भी क्वेश्चन है वो क्लियर हो गए होंगे। अगर आपकी दोस्तों डिमांड है कि मोटर के ऊपर हम सेपरेट बात करें कि मोटर कैसे काम करती है alternator या generator के ऊपर, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। इसके ऊपर मैं एक डिटेल वीडियो बना दूंगा। उम्मीद करता हूं कि आज का ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल साबित हुआ होगा। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज वीडियो को लाइक करके बताएं। अगर आपको कोई भी सवाल इस वीडियो के प्रति इलेक्ट्रिक आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इलेक्ट्रिकल पसंद करते हैं, आज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।